हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ घर में बने pizza की recipe शेयर करूंगी। इसको बनाने के लिए ना आपको pizza base चाहिए, ना ही Maida और ना ही अवन की ज़रूरत होगी। हम इस healthy pizza को kadhai में बनाएंगे, वो भी घर में अवेलेबल सारे इंग्रेडिएंट्स से। तो देखते हैं recipe को। सबसे पहले दो आलू लिए हैं, इनको मैंने छील के अच्छे से धो लिया है। pizza का जो बेस है वो हम आलू से तैयार करेंगे, तो बड़े साइज़ के आलू लेने हैं। आलूओं को सबसे पहले चिप्स की तरह कट करेंगे। इसके लिए जो चिप्स कट करने वाली मशीन होती है उसको यूज़ कर सकते हैं, और अगर आपके पास मशीन नहीं है तो आप चाकू से भी लंबे साइज़ में आलू को चिप्स की तरह कट कर सकते हैं। इस तरीके से, ये देखिए, इस तरीके से चिप्स ना ज़्यादा मोटा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए। इसी तरीके से आलू को कट कर लेंगे। आलूओं को मैंने चिप्स की तरह कट कर लिया है। ये देखिए, चिप्स ना तो ज़्यादा मोटे हैं और ना ही ज़्यादा पतले हैं। एक पैन या फिर कढ़ाई लेंगे, उसको इस तरीके से ग्रीस करना है और जो चिप्स थे वो इस तरीके से सटा के रखने हैं। ये देखिए, इस तरीके से थोड़ी जगह छोड़ देंगे साइड में। इस तरीके से सेट कर लेंगे आलूओं को। इसके ऊपर से मैं ये थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट स्प्रिंकल कर रही हूँ, थोड़ा सा ये ब्लैक पेपर, काली मिर्च, इसको भी स्प्रिंकल कर देंगे। Pizza ऑरिगेनो एक बार बना के देखिए, बहुत अच्छा pizza बनता है और बहुत ही हेल्दी होता है। थोड़ा सा ये चाट मसाला, इसको भी डाल देंगे। एंड इसको लो फ्लेम पे दो मिनट तक कुक करेंगे। जब तक ये कुक हो रहा है तब तक इसका बैटर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए एक बोल लेंगे, इसमें ये एक कटोरी से थोड़ा सा कम बेसन है, स्पून से लेंगे तो टू टेबल स्पून बेसन इसको डाल देंगे। एंड ये बेसन से आधा चावल का आटा है, वन टेबल स्पून चावल का आटा इसमें ऐड करेंगे। वन स्पून ये कॉर्नफ्लोर है, टोटली ऑप्शनल है। हाफ टी स्पून नमक या फिर सॉल्ट, हाफ टी स्पून ये गरम मसाला, हाफ टी स्पून ये लाल मिर्च पाउडर या फिर red chilli powder, half teaspoon धनिया पाउडर या फिर कोरिएंडर पाउडर, हाफ टी स्पून ये जीरा पाउडर है। इसको ऐड करने से अच्छा सा फ्लेवर आएगा। थोड़ा थोड़ा पानी मिलाएंगे और इस तरीके से बैटर बनाएंगे।
अच्छे से मिक्स करना है तरीके से, जितने पानी की ज़रूरत हो उतना ही थोड़ा थोड़ा मिलाते जाएंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए इस तरीके से। अभी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक लग रही है, इसमें मैं थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी और अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें लम्स नहीं होने चाहिए। देखिए इस तरीके से थोड़ा सा ये ब्लैक पेपर, काली मिर्च, इसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अभी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। थोड़ा सा ये पिज़्ज़ा ऑरिगेनो, इसको भी ऐड करेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इससे। बेस के लिए अच्छा सा बैटर बनके तैयार है। इसमें ये थोड़े से कटे हुए धनिया, इनको भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर की कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट है। आलूओं को चेक कर लेते हैं। ये देखिए आलू हाफ कुक हो चुके हैं। इसके ऊपर से ये जो बैटर बनाया था वो इस तरीके से डालेंगे। बैटर में जो हमने चावल का आटा मिलाया है उससे जो पिज़्ज़ा का बेस है बहुत ही क्रंची बनेगा और बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। इस तरीके से सारे बैटर को डाल देंगे और इसको फाइव मिनट के लिए कुक होने देंगे। फाइव मिनट के बाद में इसको चेक करेंगे। ये देखिए टाइट हो गया है इसका बेस। इसके ऊपर से ये पिज़्ज़ा पास्ता सॉस है, इसको इस तरीके से अप्लाई करेंगे। एक बार इस तरीके से पिज़्ज़ा ज़रूर बना के देखिए, बहुत ही जल्दी और बहुत अच्छा पिज़्ज़ा बनता है। इस तरीके से मैंने स्प्रेड कर दिया है पूरे बेस पे। ये चॉप्ड अनियन, इसको भी इस तरीके से स्प्रेड कर लेंगे। इस तरीके से फैला देंगे। ये शिमला मिर्च, इसको भी इस तरीके से पूरे बेस के ऊपर डाल देंगे। चॉप टमेटोज़, इनको भी इस तरीके से डाल देंगे। ये स्वीट कॉर्न्स है, इनको भी डाल देंगे। इनकी क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। चीज़ है, चीज़ को ग्रेट कर देंगे इस तरीके से। चीज़ को आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, कम या ज़्यादा। और इसको अब स्प्रेड कर देंगे।
इसके ऊपर थोड़ा सा ये चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे, इससे अच्छा सा टेस्ट आएगा। थोड़ा सा ये काली मिर्च, ये पिज़्ज़ा ऑरिगेनो, इसको भी स्प्रिंकल करेंगे। ये चिली फ्लेक्स थोड़ा सा, ये ऊपर से थोड़े से मैं स्वीट कॉर्न्स और डाल रही हूँ। अब इसको 10 से 12 मिनट तक लो फ्लेम पर कुक करेंगे, जिससे जो पिज़्ज़ा का बेस है वो भी अच्छे से कुक हो जाएगा। ये देखिए 12 मिनट के बाद में जो पिज़्ज़ा है अच्छे से कुक हो चुका है और जो चीज़ है वो भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। पिज़्ज़ा बनके एकदम रेडी है। इस गर्मा गर्म पिज़्ज़ा को टमाटो केचप के साथ में सर्व कीजिए। ये जितना हेल्दी है उतना ही ज़्यादा डिलीशियस भी है। आप इसको अपने बच्चों को भी दे सकते हैं और ज़रूरत हो तो थोड़ा सा इस पर पिज़्ज़ा ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स भी स्प्रिंकल कीजिए और इसको सर्व कीजिए। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। So please do subscribe my channel. Thank you.